नमस्कार दोस्तों, welcome back to Money Matters. बात करेंगे आज MTAR Technologies लिमिटेड के ऊपर। आज से तीन महीने पहले नवंबर 2023 में ये वीडियो अपलोड करके बताया था, जब लोग कह रहे थे कि क्या ये 3000 जाएगा, तब मैंने एक वीडियो अपलोड करके कहा था कि मेरे हिसाब से कोई इंडिकेशन नहीं है इस स्टॉक में, अगर ये 40-50% गिरता है तो हम इसको देख सकते हैं, वरना हमें इसे अवॉइड करना चाहिए। मैं अवॉइड कर रहा हूं, आपको करना नहीं करना आपकी इच्छा है। पिछले वीडियो में क्या बात हुई वो सुनेंगे। अब ये स्टॉक जो है अपने हाई से 42% गिर चुका। मेरे पास क्वेश्चंस आए, अब क्या व्यू है, अब क्या कहते हो, तो आइए इसको आज रिव्यू करने वाले हैं और कंप्लीट एनालिसिस समझेंगे कि MTAR Technologies पे आज की डेट का डाटा हमें क्या बोलता है और सारी चीज को हम समझ के एक कंक्लूजन निकालेंगे कि किसके लिए बेटर है और किसके लिए नहीं है। हम सारा एनालिसिस करेंगे। हम यहाँ पे कोई स्टॉक टिप देने नहीं आए हैं, ना हम ऐसी कोई बात करने आए, हम ये समझने आए एनालिसिस किस तरीके से करनी है, किसके लिए कौन सा स्टॉक कब बेटर होता है वो हमें समझना होगा एज पर द रिक्वायरमेंट, ताकि मेरा उद्देश्य है कि आप लोग अपने हिसाब से डिसीजन ले पाए और आपको फालतू में फोकट के पैसे काट के इन टिप्स के चक्कर में ना जाना पड़े। बाद में फिर भी आपको जाना है तो वो आपकी इच्छा होती है। और जो भी डिस्कशन हो, अगर आपके पास एडवाइजर है तो कंसल्ट कर लेना, नहीं है तो अपना बुद्धि विवेक लगाओ। आइए बात करते हैं MTAR की। यहाँ पे MTAR का आपको चार्ट दिख रहा होगा। स्टॉक ने पीछे जब गिरावट करी थी तो आपको दिखेगा स्टॉक जो अपने हाई से 53% गिरा था एक रैली के बाद में, और यहां पर अभी स्टॉक अपने हाई से 42% गिर चुका है। नवंबर में जब हमने बात करी तो मैंने आपको कहा था कि कम से कम इसको ऊपर आने के लिए ये जो 2400 रुपए का लेवल है, सबसे पहले तो ये काटना होगा। स्टॉक देखिए उसके ऊपर जा ही नहीं पाया और वहीं से सीधा नीचे है। और यहां पर हमने बात करी थी कि स्टॉक जब 40-50% अपने हाई से गिरेगा तब हम देखना शुरू करेंगे। अभी तक ये 42% टूट चुका है, तो अब क्या व्यू निकल के आता है वो जानेंगे, लेकिन उससे पहले जरा सुनते हैं कि आखिर लास्ट वीडियो में बात हुई क्या थी, फिर फंडामेंटल एंड टेक्निकल दोनों अगेन एनालिसिस करके देखेंगे। पहले देखते हैं लास्ट वीडियो की बात। चारों में असहमति हो सकती है, मतभेद हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। मेरा जैसे एक सेटअप है, मेरा सेटअप है कि किसी भी कंपनी में मैं फ्रेश इन्वेस्टमेंट करता हूं तो मैं इन्वेस्टमेंट, ट्रेडिंग नहीं इन्वेस्टमेंट मैं तभी करता हूं जब वो अपने हाई से मुझे 40-50 टका डाउन मिलता है, तब मैं उसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूं। या फिर कोई बहुत सॉलिड सेटअप दिखता है तो ना तो ये अपने हाई से 40-50 टका डाउन, ना इसमें बहुत सॉलिड सेटअप। मेरा स्विंग का सेटअप यह है कि मैं स्विंग तभी करता हूं जब मेरे सेटअप के हिसाब से वहां पे कुछ मुझे पैटर्न या फिर कोई फॉर्मेशन या मेरे इंडिकेशन बोले, तो फिलहाल उनमें से कोई नहीं बोल रहे। लेकिन मेरे पर्सनल सेटअप आपके पर्सनल सेटअप नहीं हो सकते। अगर आपको लगता है कि नहीं इस कंपनी में तेजी आ सकती है, इसका सेटअप बढ़िया है, तो आप डेफिनेटली काम कर सकते हैं। बट जो मुझे लगता है मैं वो शेयर कर सकता हूं, आपको जो लगता है वो आपको ही डिसाइड करना है। तो मेरे सेटअप के हिसाब से फिलहाल यहां पर मैं अवॉइड कर रहा हूं इस कंपनी को। अगर ये स्टॉक नीचे मिलता तो मैं डेफिनेटली सोचता, वो मेरा सेटअप है। क्या इसका मतलब ये कंपनी यहाँ खराब है? जी बिल्कुल भी खराब नहीं है। एक्यूमुलेट करने वाले के लिए बिल्कुल खराब नहीं है। लेकिन कोई बोलता है यहाँ चार्ट पे बुलिश इंडिकेशंस है, फिलहाल कोई भी इंडिकेशंस नहीं है। अगर 20-25 दिन बाद में, महीने भर बाद में आएंगे तो डेफिनेटली मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन फिलहाल मेरे लिए ये कंपनी अभी अवॉइड है, एक बार अवॉइड कर रखी है ट्रेडिंग के लिए और वन टाइम इन्वेस्टमेंट। जैसा कि हमने क्लियरली सुना कि सारी बातें जो हुई थी वो अब स्टॉक पे होती हुई हमें नजर आ रही है और स्टॉक उसी हिसाब से गिरा हुआ है।
अब आज की डेट में सबसे पहले ये समझिए, इस डाटा को हम यहाँ से हटाते हैं। सबसे पहले हमें देखना है कि वीकली मंथली चार्ट क्या बोलते हैं, वो हमें समझना होगा। डिमांड जोन मेजर कहाँ है, क्योंकि स्टॉक ने रिसेंट में जहां पे नीचे आया है वो एक मेजर डिमांड जोन के अंदर ही एंट्री किया उसने। यहाँ पर ये एक मेजर डिमांड जोन है, स्टॉक इसी के अंदर एंट्री करके यहाँ से सीधा ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो हम समझेंगे कि क्या हो सकता है, लेकिन उससे पहले जरा स्टार्ट कर लेते हैं हम फंडामेंटल एनालिसिस को, ताकि हमें व्यू क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले देखते हैं हम कंपनी के फंडामेंटल्स। तो अगर हम फंडामेंटल देखने जाए, हमें पता चलेगा कंपनी क्या करती है। 1970 से कंपनी बनी हुई है। ये करती क्या है, देखिए मैंने लास्ट वीडियो में अच्छे से फंडामेंटल बताए, इसमें भी समझ लीजिए। कंपनी क्या करती है, बिजनेस करती है। यहाँ पर वेरियस टाइप के बिजनेस में इन्वॉल्व है, जहाँ पे इसके प्रोडक्ट की या फिर सर्विसेज की जरूरत होती है। उसमें क्या होता है, energy, nuclear, space, aerospace, defence and other engineering industries में इस कंपनी के जो प्रोडक्ट और सर्विस है उसकी जरूरत पड़ती है। आगे बात करते हैं, यहाँ पर कंपनी का पैसा कहाँ से कैसे आता है वो समझिए। यहाँ पर देखिए न्यूक्लियर सेगमेंट से कंपनी की चौदह परसेंट रिवेन्यू आती है, स्पेस एंड डिफेंस से सत्रह परसेंट की रिवेन्यू आती है, क्लीन एनर्जी से कि 63% की रिवेन्यू कंपनी लाती है। और आने वाले समय में एनर्जी का समय है, डिफेंस का समय चल रहा है, ये सारे सेक्टर्स में है, सारे सेगमेंट में है। और प्रोडक्ट एंड अदर्स में देखिए सिक्स परसेंट की जो रिवेन्यू है कंपनी ला कर देती है आपको। आगे बात करते हैं, यहाँ पर अगर हम देख लें कंपनी के क्लाइंट कौन कौन है, तो इसके अंदर देखिए आपको बहुत बड़े बड़े नाम मिलेंगे। ब्लूम एनर्जी मिलेगा, रफाल मिलेगा, जिसके जो इंपॉर्टेंट नाम है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हो गए जिसमें डीआरडीओ, इसरो, ये सारे आ जाते हैं। और इसके अलावा इंदिरा गांधी सेंटर भी आ जाता है जो कि एटमिक सेंटर है यहाँ पे। और इंडियन कंपनीज आ जाती है जिसमें एच एल, भेल, भारत डायनामिक्स, ये सारे हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, Tata is also one of the client for this company. Tata भी है और भी बहुत सारी इंडियन कंपनीज है जिनके नाम मैं यहाँ नहीं लिख पाया हूँ, बहुत सारी है। अब ये समझिए कंपनी का बिजनेस वर्टिकल कैसा है। 80% बिजनेस वर्टिकल क्लीन एनर्जी में अभी आज की डेट में है, न्यूक्लियर में 12% और डिफेंस में लगभग 7% के लगभग का वर्टिकल नजर आता है। अगर रिवेन्यू की बात करें, सॉरी ऑर्डर बुक की बात करें, तो ऑर्डर बुक में आज फिलहाल देखेंगे 60% ऑर्डर बुक क्लीन एनर्जी से रिलेटेड है। यहाँ पे स्पेस एंड डिफेंस में लगभग 18-20% और न्यूक्लियर में 17, अदर्स में 6% का कंपनी का ऑर्डर बुक रहा है। अगर इसके बेसिक लेवल फंडामेंटल को समझे, इसको देखिए हम समझेंगे। ध्यान रखिए पिछले वीडियो में भी बताया है, अभी मैं थोड़ा क्विक रिव्यू कर देता हूं ताकि आपका समय बर्बाद ना हो और जो नए लोग हैं वो भी समझ पाए। अब 6000 करोड़ की मार्केट कैप है कंपनी की, स्मॉल कैप कंपनी है, स्टॉक की पी काफी हाई है, मुझे एक्सपेंसिव लगती है, पहले भी लगती थी आज भी लगती है। यहाँ पे आरओसी आरओई ठीक ठाक है, बट पी जस्टिफाइड नहीं है, किसी भी कीमत पे नहीं है। प्रमोटर्स की होल्डिंग और कम हुई है जो कि एक नेगेटिव पॉइंट है। ये ये बात मैंने लास्ट वीडियो में भी कही थी कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, बार बार प्रमोटर माल बेचे जा रहे हैं। डेट कंपनी का ठीक ठाक है, लेकिन ये डेट इक्विटी जीरो होता है एकदम तो ज्यादा अच्छा होता। अनप्लेज है होल्डिंग, चलो अच्छी बात है। और यहाँ पर प्लेज जो है वो 9.6% है, ये भी हमें ध्यान रखना होगा। प्रॉफिट की ग्रोथ खराब रही है, market cap to sales over valuation का तड़का देती है, पीजी रेशियो फिलहाल अवेलेबल है नहीं इस कंपनी का, बिकॉज ये डाटा है हमारे पास कंसोलिडेटेड डाटा। अगर इंडस्ट्री की पी को देखा जाए तो 71 दिखाता है, तो यहां पर हम ये भी नहीं कह सकते कंपनी जो है वो अपनी इंडस्ट्री से ज्यादा ऊपर ट्रेड कर रही है, लेकिन इसकी इंडस्ट्री की पी में और है भी कौन, ये भी हमें समझना होगा।
आगे देखिए क्वार्टर रिजल्ट्स को देखिए ध्यान से। कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट दिसंबर 2021 के देखिए, प्रॉफिट देखिए 13 करोड़ का प्रॉफिट, 78 करोड़ की सेल्स, फिर 160 करोड़ का सेल्स और यहाँ पर 31 करोड़ का प्रॉफिट, और अभी 118 करोड़ की सेल्स और सिर्फ 10 करोड़ का प्रॉफिट। तो पिछले आप देखिए इतने सालों में सबसे खराब। यहाँ पे 2020 में भी देखिए लगभग 10 करोड़ का प्रॉफिट था, सिर्फ 55 करोड़ की सेल्स पे। आप इतना खराब प्रॉफिट लाएंगे तो मार्केट पनिश करेगा। पनिशमेंट पहले ही मिल जाती है, जिस दिन रिजल्ट आया उस दिन तो बॉटम बन जाता है मार्केट का, उस दिन तो वो स्टॉक का बॉटम बन जाता है। लोग सोचते हैं रिजल्ट के बाद गिरेगा, वो पहले ही गिर जाता है, काम हो चुका होता है। तो यहां पर 10 करोड़ का प्रॉफिट दिया कंपनी ने। अगर ओवरऑल आप देखेंगे आपको दिखेगा कि सेल्स लगातार बढ़ रही तो है, अच्छी बात है। मार्जिन्स काफी कम मेंटेन हो रहे हैं पिछले दो क्वार्टर से तीन क्वार्टर से, पहले अच्छे मेंटेन हो रहे थे और प्रॉफिटेबिलिटी भी उसी हिसाब से में घटती हुई दिख रही है। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी खराब है, क्योंकि किसी भी कंपनी में निवेश का बेस्ट टाइम तभी होता है जब सब कुछ वहां पर नेगेटिविटी दिख रही हो और कंपनी प्रॉफिट ला रही हो। ऐसा नहीं कि वो नेगेटिविटी ग्रोथ में दिख रही हो। कंपनी देखिए अभी नेगेटिविटी दिखा रही है अपनी ग्रोथ में, यहां पर लग रहा है सब कुछ खराब हो गया, बट कंपनी के पास वो सारी चीज है जिससे आगे ग्रो कर पाए। तो बुरे समय में ही निवेश होता है। अब क्या इसमें निवेश करना है या नहीं करना वो आगे की बात है, लेकिन ये समझना होगा फंडामेंटली कंपनी साउंड है, अच्छी कंपनी है, बट ओवर वैल्यूड है, ये भी हमें समझना होगा। आगे बात करते हैं यहाँ पे ईयरली पी एंड एल को देखिए ध्यान से। कंपनी मार्च 2020 का पूरा पी एंड एल देखिए और सेल्स देखिए यहाँ पे, और आज की डेट में आप सेल्स देखिए और पी एंड एल देखिए। मार्च 2020 में 214 करोड़ की सेल्स, 31 करोड़ का प्रॉफिट। मार्च 21 के 246 करोड़ की सेल्स, 46 करोड़ का प्रॉफिट। 22 में यहाँ पे आपको 61 करोड़ का, 23 में 103 करोड़ का प्रॉफिट। तो अब एक्चुअली दिक्कत क्या है, उस हिसाब से आपकी ग्रोथ नहीं आ रही, 82 करोड़ के प्रॉफिट पे आप हो, यानी ईपीएस आपका लगभग 6-7 रुपए टूट गया। तो मार्केट उसी हिसाब से आपको पनिश भी करता ही करता है और उससे ज्यादा पनिश करता है। बट अच्छी चीज यह है कि आपकी सेल्स बढ़ रही है, जो कि एक अच्छा साइन होता है। अगर आप भविष्य में अपने मार्जिन मेंटेन कर पाए, जो कि आप लगभग 34 ले गए थे, 30 ले गए थे, उसके बाद वो लगातार टूटते जा रहे हैं, तो वो अब दिक्कत करेंगे। अगर आप भविष्य में इसको मेंटेन कर लेते हैं तो अच्छा होगा। अभी अगर इसको आप 20% या 15% पे ले आए तब तो बड़ी दिक्कत होने वाली है भाई साहब, और अगर ये 30% के आसपास चले गए तो मजा आ जाएगा, यानी प्रॉफिटेबिलिटी कुल मिला के अच्छी आनी चाहिए, सिंपल बात यह है। नेक्स्ट देखिए ग्रोथ कैसे रही है, तो ग्रोथ शानदार रही है कंपनी की, सेल्स ग्रोथ गजब है, प्रॉफिट ग्रोथ गजब है, लेकिन ये प्रॉफिट ग्रोथ मेंटेन नहीं रहती है। मैंने लास्ट वीडियो में भी कहा था कि अगर आपने इतनी ग्रोथ ले ली है तो आगे की ग्रोथ होना मुश्किल हो जाता है, साल दो साल तीन साल के लिए। उसके बाद कुछ टर्न अराउंड होता है, देन आप नई ग्रोथ करते हैं। इस तरीके से ग्रोथ नहीं आती है, ये प्रैक्टिकल चीजों के समझना पड़ेगा। एमतार में मैंने पैसा लगा रखा है या आपने पैसा लगा रखा है तो हम इमोशनल होके ऐसे थोड़ी बोल सकते हो मेरी कंपनी के बारे में, ऐसा करने से कुछ नहीं होगा। प्रैक्टिकल बनो कि हाँ ऐसा होता है, ज़्यादातर चांसेस इसी चीज़ के रहते हैं कि आप बहुत ज़्यादा ग्रोथ ले चुके हो प्रॉफिटेबिलिटी में, तो धीरे धीरे आपको रुकना पड़ता है। स्टॉक प्राइस सीएजीआर का डाटा अवेलेबल मिलेगा नहीं, लिस्ट हुए टाइम नहीं हुआ। रिटर्न ऑन इक्विटी 15% है एवरेज, ये आप समझ के चलिए। नेक्स्ट चलिए यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो यहाँ पे ध्यान से देखिए प्रमोटर्स लगातार अपनी होल्डिंग जो है वो कम करते जा रहे हैं, लगातार कम करी है। अच्छा, ये प्रमोटर की होल्डिंग गई कहाँ है, हम मान लेते हैं एफआईआई के पास गई है। ये देखिए हम मान लेते हैं ये होल्डिंग जो है एफआईआई के पास जा रही है, चलो एडजस्ट कर लिया, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन फिर ये डीआईआई की होल्डिंग ये देखो 6% के लगभग, 5-6% के लगभग इन्होंने होल्डिंग कम कर दी, और ये किसको जा रही है, पब्लिक को जा रही है। तो कुल मिलाकर बात यह है यहाँ पर होल्डिंग पब्लिक की बढ़ना और प्रमोटर का कम करना दोनों ही नेगेटिव पॉइंट होते हैं और इन चीज़ों को हमें समझना होगा कि हमें उस हिसाब से माइंड में रखकर अपना डिसीजन लेना है। ऐसा नहीं कि हम किसी एक चीज़ को देख के डिसीजन ले लें, सारी चीज़ समझनी होगी। ऑल्सो लुक एट दिस, जब शेयर बढ़ता है तो नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स कितने थे और शेयर जब से घट रहा है तब से नंबर ऑफ शेयर होल्डर बढ़ते जा रहे हैं। नए नए लोग इसमें एंट्री कर रहे हैं, कोई कभी ले रहा है, कोई कभी ले रहा है गिरावट में, तो उस हिसाब से ले रहे हैं। लेकिन क्या वो एक फिक्स फॉर्मूले के साथ ले रहे हैं या फिर ऐसा है कि सौ रुपये का स्टॉक था, अस्सी आया तो किसी ने लिया, फिर किसी ने यहाँ पर सत्तर आया तो और लिया, फिर स्टॉक अचानक चालीस रुपए आ गया। अब ये अस्सी और सत्तर और सौ वाले वेट कर रहे हैं कि हमारा भाव आए तो हम निकले, तो जैसे स्टॉक का भाव आता है वो निकल गए। तो उनको मिला क्या, मुझे तो ये बताओ मिला क्या उनको? What's the benefit of buying this at this high point, क्या मिला? यहाँ पे लेके डाउन देख के ऊपर देखना, बस ये इसमें खुश हो गए तो फिर वही उसी में खुश रहो, कोई इलाज है नहीं। और वही तरीके से, सिस्टमेटिक तरीके से कि नहीं स्टॉक अपने हाई से चालीस पचास साठ टका टूट गया, उसके बाद देखा कि अब अक्यूमुलेट करना है कि नहीं करना है, और उसके बाद काम करते हैं, वो पैसे कमाते हैं। लोग नहीं समझते इन चीजों को, because people want a fix formula to earn money, और वो होता ही नहीं है। अब कौन समझाए उनको कि फिक्स फॉर्मूला एक ही है, मैनेज योर रिस्क अकॉर्डिंगली। चलिए चार्ट पे करते हैं चर्चा, क्लियर पिक्चर वही मिलेगी। तो अब हमारे सामने चल रहा है MTAR TECH का चार्ट, ध्यान से देखिए इसको, इसकी जर्नी कैसी रही है। यहाँ पर देखिए कंसोलिडेशन के बाद जब स्टॉक निकला अच्छी तेजी बनी, यहाँ पे टॉप लगने के बाद मैंने आपको बताया था कि गिरावट के संकेत है और कैसे आए थे वो लास्ट वीडियो में भी बताया है। और अब स्टॉक लगातार गिरते जा रहा है। स्टॉक के लिए मेजर रेजिस्टेंस होगा वो 2050 से 2100 रुपए की रेंज में होगा, 2050 से 2100 की रेंज में होगा। और जिस हिसाब से नीचे से अभी ऊपर आया है ये टेम्पररी रिकवरी लगती है। क्या लगता है? Temporary recovery. Hope I am wrong, but ये टेम्पररी रिकवरी लगती है चार्ट पे, ये टेम्पररी रिकवरी है। या फिर आप कह सकते हो कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ साइडवेज होने या फिर नीचे गिरने के चांस जो होते हैं वो वापस खुल सकते हैं कभी भी, क्योंकि यहाँ पे टेम्पररी रिकवरी है, सॉलिड रिकवरी नहीं है। एक होता है सॉलिड रिकवरी जहां पे कुछ इंडिकेशन होते हैं, और एक होती है टेम्पररी रिकवरी। तो ये सॉलिड रिकवरी नहीं है, this is temporary recovery, not solid recovery. ये आप समझ लीजिए। मंथली चार्ट का फिलहाल ट्रेंड क्या है वो हम समझ लेते हैं। So the monthly trend right now, हम यहाँ पे बात कर लेते हैं मंथली, ये मंथली बात करा, ट्रेंड लिख लो ताकि आप लोग समझ पाओ उस चीज को। मंथली ट्रेंड क्या है? नेगेटिव है। अभी इसको किसी भी तरीके से हम पॉजिटिव नहीं कह सकते, मंथली ट्रेंड नेगेटिव है। अब इस मंथली ट्रेंड में अच्छी बात क्या है कि आप एक डिमांड जोन के अंदर एंटर कर रहे हो। ये देखिए आप डिमांड जोन के अंदर एंटर कर रहे हो, तो स्टॉक के लिए डिमांड जोन कौन सा होगा? चौदह सौ सत्तर रुपए से लेके ऊपर में अट्ठारह सौ रुपए के बीच में एक मेजर डिमांड जोन है, ये हमें समझना होगा। This is a major demand zone, ये हमें नोट डाउन करना है। अभी हम कोई डिसीजन नहीं ले रहे, अभी हम चीजों को समझ रहे हैं कैसे करना है। ये चीजें बहुत से लोगों को समझ नहीं आएगी, चार्ट पे क्या बताते हो कुछ समझ ही नहीं आता है, नहीं आता तो मत देखो भाई, मैं क्या कह सकता हूं उसको। तो जिसको समझ आता है वो देखो, या फिर देखो और तब समझने की कोशिश करो। तो ये डिमांड जोन है इसका चौदह सौ सत्तर से अठारह सौ रुपए के बीच में। अभी फिलहाल कोई डिसीजन नहीं बना है, हमने सिर्फ ये चीजें नोट करी है।
ऊपर में अगर देखा जाए तो स्टॉक के लिए इन लेवल्स के ऊपर सस्टेन करना थोड़ा बहुत पॉजिटिव होगा, बट फिलहाल कोई ऐसे इंडिकेशंस नहीं है, बिकॉज स्टॉक यहाँ पे प्राइस वाइज बड़ा करेक्शन करे ना करे, प्राइस वाइज बड़ा करेक्शन करे ना करे, लिख लो। टाइम वाइज जो है वो थोड़ा रुकेगा। टाइम वाइज मैं लिख सकता हूं यहाँ पे पेंडिंग है अभी करेक्शन, टाइम वाइज करेक्शन क्या है, पेंडिंग है स्टॉक के लिए। फिलहाल टाइम वाइज करेक्शन थोड़ा सा पेंडिंग नजर आता है कि ये रुकेगा, यहाँ पे थमेगा, कंसोलिडेट करेगा, सेटअप बनाएगा, फिर कुछ करेगा। तो फिलहाल ट्रेंड मंथली हो गया नेगेटिव, ये हमें पता चल गया। आगे बात करते हैं, look at the weekly chart, वहां पे भी क्लियर पिक्चर मिल जाएगी। हाँ, वीकली चार्ट का ट्रेंड देख लो। अब इसको ट्रेंड को ध्यान से समझो। यहाँ पे जिस टाइप से वीकली कैंडल निकली है, देखो जहां तक मेरा एक्सपीरियंस है, मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं, इस टाइप की जब रिकवरी होती है ना, जहां पे शेडो इतने बड़े हो जाते हैं, तो मार्केट एक बार यहां पर क्या करता है, वापस उस लेवल के नियर बाई जाता है, रीटेस्ट नियर बाई, ये नियर बाई जाएगा, मतलब इस लेवल पे यहां आ सकता है, यहां आ सकता है, या तोड़ भी सकता है। ये इसके रीटेस्ट करने आता है। बहुत बार मैंने ऐसा देखा है, this is only out of my experience, मैं आपको बता रहा हूं, मेरे पास कोई इसके लिए कोई सेटअप नहीं है, मैं आपको सिर्फ अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूं कि ऐसा होता है। मार्केट वापस से उस लेवल को टच करने आता है, चाहे वो हफ्ते में आए, चाहे दो हफ्ते में, चाहे तीन हफ्ते में, आने वाले चार से आठ वीक में वो कभी भी आ सकता है। लेकिन हाँ, ये सारा एनालिसिस इनवैलिड हो जाता है अगर मार्केट ऊपर में इन लेवल्स पे, जो कि वीकली लेवल पे यहाँ पे हमारे पास बड़े रेजिस्टेंस है, जो कि लगभग बाईस सौ रुपए का है, अगर इसके ऊपर सस्टेन कर गया तो ये वाला जो सिनेरियो है वो इनवैलिड हो जाएगा। तब तक इस सिनेरियो, जब तक ये बाईस सौ के नीचे है, तब तक इसके गेट खुले हुए हैं कि एक बार इन लेवल्स पे रीटेस्टिंग के लिए वो कभी भी आ सकता है। नॉट एग्जैक्टली उस लेवल पे आए, उसको तोड़ भी सकता है या उसके नियर बाई जाकर भी कुछ रिवर्सल के इंडिकेशन दे सकता है। वो उस समय की चर्चा होगी जब हम उस समय उसको देखेंगे, बट फिलहाल चांसेस यही है। तो वीकली चार्ट का ट्रेंड क्या है, अभी देखो इसमें वीकली ट्रेंड को अगर हम देखने जाएंगे ना तो कुछ बदलाव हो रहा है। मैं वीकली ट्रेंड की बात करता हूं, यहाँ पे वीकली ट्रेंड हो गया नेगेटिव, नेगेटिव तो है, लेकिन वीकली ट्रेंड अब क्या रह सकता है आगे, साइडवेज टू नेगेटिव रहने के चांस रहेंगे, साइडवेज टू नेगेटिव, ये इसके चांस ज्यादा रह सकते हैं। बहुत ज्यादा अब नेगेटिविटी फिलहाल ओवर होती हुई नजर आ रही है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे डिमांड जोन ही है स्टॉक के लिए, तो आगे आपको काफी हेल्प कर सकता है यहां पर, तो ये हमें समझना होगा। प्लस स्टॉक अपने हाई से कितना टूटा, यहाँ पे लगभग 42-43% की करेक्शन जो है वो स्टॉक अपने हाई से कर भी चुका है, ये अच्छी बात है। प्लस ये कौन से भाव है स्टॉक के लिए, ये वही भाव है जो 2021 में मिल रहे थे, तो 2021 वाले भाव पे स्टॉक वापस अवेलेबल है आफ्टर टू एंड हाफ और थ्री इयर्स। तो ये समझनी होगी हमें सारी चीजें कि और बड़ी गिरावट आने के इंडिकेशन शायद धीरे धीरे रुकेंगे और स्टॉक साइडवेज टू नेगेटिव होना चाहिए धीरे धीरे आने वाले समय में। बात करते हैं डेली चार्ट की। Look at this daily chart, देखते हैं ये क्या बोलता है। This is daily chart. यहाँ पे हमने 200 दिन के मूविंग एवरेज की लाइन भी लगाई है। अगर इसको भी आप ध्यान से देखें तो आपको समझ में आएगा स्टॉक इस लाइन के नीचे चल रहा है, बहुत बुरी तरीके से इसके नीचे है। अब इसके ऊपर आने के लिए उसको स्ट्रगल करना होगा। तो स्टॉक के लिए फिलहाल अगर आप देखेंगे तो 2150 2200 के आसपास भी ये लेवल निकल के आता है।
मंथली चार्ट पे हमें लेवल मिला था, मंथली पे लेवल मिला एक 2050 से 2100 की रेंज, और वीकली पे मिला है हमें यहाँ पर बाईस सौ रुपये का, और डेली पे हमें लेवल मिला है जो कि ऊपर में हमारे लिए ट्रेंड चेंजिंग पॉइंट हो सकता है, वो लगभग बाईस सौ रुपये का। तो हम इस लेवल को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देंगे। इसके ऊपर आता है तो ही हमारे पास कुछ इंडिकेशन होंगे कि स्टॉक में कुछ हुआ है, वरना स्टॉक जो है ये टेम्परेरी रिलीफ लेके वापस यहाँ पर टाइम पास करने आ सकता है। अब देखिए कैसे आएगा वो बात कर लेते हैं एक बार। लुक एट दिस, ये है हमारे पास अभी टेम्परेरी रिलीफ, ये हमारे पास टेम्परेरी रिलीफ हुई है, यहाँ से स्टॉक ऐसे गया है, अर्निंग आई उसी दिन तो इस कंपनी ने अपना बॉटम सा बना लिया, मतलब उसके अगले दिन, और वहां से स्टॉक जो है वो यह शार्प रिकवरी करता हुआ नजर आया। अब स्टॉक के लिए एक हर्डल तो है ही 2050, ये यहाँ पर ऐसे ऐसे करके या तो ऐसे जाएगा या फिर इस तरीके से मूव कर सकता है, ये एक ऑप्शन होता है, या फिर स्टॉक जो है सीधा यहाँ आता है और यहाँ आकर कुछ इंडिकेशंस देता है। यहाँ नहीं रुकता स्टॉक तो फिर स्टॉक इसको तोड़ के भी और नीचे जाता है और फिर हमें कुछ नए इंडिकेशन का वेट करना होता है। अब नहीं आया, ऊपर निकल गया, तो ऊपर निकलने के लिए सबसे पहले तो ये रेजिस्टेंस काटना पड़ेगा 2050, और उसके बाद हाथों हाथ बाईस सौ रुपये पे महाराज तैयार है। तो इस रेंज में जाना ही स्टॉक के लिए बड़ा चैलेंजिंग हो सकता है। इस रेंज में आने के बाद भी देखना चाहिए क्या होगा। कुल मिलाकर स्टॉक जो वो साइडवेज टू नेगेटिव रह सकता है, कोई क्विक या फिर हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ पे बड़ी अपसाइड फिलहाल हमें देखने को मिलेगी, ऐसे इंडिकेशन फिलहाल नहीं है। अगर भविष्य में आते हैं तो मैं आपको जरूर अपडेट करता हूं। अब coming back to the daily, weekly और मंथली, उसके एनालिसिस के बाद यहाँ पे बात करते हैं वीकली चार्ट पे। अगेन एक इंपॉर्टेंट एनालिसिस नोट करो, यहाँ पे देखना, लुक एट दिस, ये इंपॉर्टेंट एनालिसिस है, ध्यान से देखो। स्टॉक अपने वीकली हाई को भी नहीं काट पा रहा। देखो किसी भी कैंडल की वीकली क्लोज देखो पॉजिटिव नहीं हो रही, ग्रीन कैंडल की क्लोज ही नहीं है। अगर ढंग से देखो ना, एक भी ग्रीन कैंडल नहीं है जब से स्टॉक यहां से नीचे आना शुरू हुआ है, एक भी ढंग की ग्रीन कैंडल की क्लोज नहीं है, और वो क्लोज आ ही नहीं रही तो स्टॉक पॉजिटिव हो ही नहीं सकता। तो हमारी ड्यूटी बनती है wait for weekly green close, weekly green close with good candle. हमें गुड कैंडल चाहिए, एक अच्छी कैंडल चाहिए वीकली ग्रीन में, हमें ये चाहिए। फिलहाल तो हमें वही नहीं मिल रही, तो हम ओवर एक्साइटमेंट में आके या ये सोच के किसी ने बोला है टीवी पे, उसकी सोच के अगर हमने एंट्री कर ली ना, तो उस टीवी वाले का रिस्क मैनेज होना हो, हमारा रिस्क जो है वो पूरी तरीके से मिसमैनेज हो जाएगा, ये समझ के चलना है। तो ये रहा फिलहाल का सिचुएशन। अब डिसीजन मेकिंग के समय आया, अब क्या किया जाए उसकी बात करते हैं। लुक एट दिस, आइए मैं मान के चलता हूं, मैं होता तो मैं यहाँ क्या करता, बाकी आप अपने एडवाइजर के साथ कंसल्ट करिए, नहीं है तो अपॉइंट करिए, अपॉइंट भी नहीं कर सकते तो खुद की बुद्धि लगाइए। देखिए मैं मानता हूं, मैं अगर यहाँ पे ऑलरेडी इन्वेस्टेड होता, मैं बात कर रहा हूं, मैं अगर ऑलरेडी इन्वेस्टेड होता ऊपर के प्राइस से, मैं तो मान के चल रहा हूं मैंने एकदम टॉप पे लिया होगा, तो अगर ऊपर के प्राइस से इन्वेस्टेड हूं तो मैं क्या करूं, सबसे पहले ये देखना है कंपनी का फंडामेंटल कैसा है। तो कंपनी का फंडामेंटल ओके है ना, बहुत अच्छा ना बहुत खराब, ओके है। सेंटिमेंटल जो है वो क्लीन एनर्जी के लिए काफी अच्छे हो सकते हैं, बट फिलहाल फंडामेंटल ओके है।
टेक्निकल कैसा है? टेक्निकल अब साइडवेज टू नेगेटिव हो सकता है, एस टी एन हो सकता है, यानी साइडवेज टू नेगेटिव हो सकता है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे ना तो कोई अगर ऑलरेडी इन्वेस्टेड है तो स्टॉक अगर अपने हाई से 43% टूट गया और मेरी कॉस्ट से इतना नीचे मिल रहा है तो ना तो मैं फिलहाल एक्यूमुलेट करने के मूड में हूँ इसको कि नया फ्रेश कैपिटल डालूँ क्योंकि स्टॉक साइडवेज टू नेगेटिव है, ना फिर मैं इसमें कुछ ऐसा बड़ा अमाउंट डाल के फिलहाल एवरेज करना चाहूँगा, क्योंकि अगर स्टॉक के लिए फिलहाल ये सिचुएशन है तो मैं वेट करना चाहूँगा कि स्टॉक साइडवेज टू नेगेटिव करता है एंड then उसके बाद कोई इस सेटअप बनता है या इंडिकेशन आते हैं एक्यूमुलेशन के तो हम देख सकते हैं, तब तक नहीं, क्योंकि ऑलरेडी अमाउंट इन्वेस्टेड है। अगर मेरा ऑलरेडी इन्वेस्टेड है तो मैं नया नहीं डालूंगा, एक बार वेट करूंगा कुछ समय के लिए, कुछ हफ्तों के लिए, फिर देखेंगे क्या करना है। और फिर भी कोई फ्री अमाउंट है कि चलो फ्री अमाउंट पड़ा है मेरे पास, मैं लगा सकता हूं, फ्री अमाउंट वालों के लिए फिर यहाँ पे एक एक्यूमुलेशन जोन आ जाएगा। फ्री अमाउंट जिनके पास पड़ा है कि चलो और लगा देते हैं, हमें MTAR पे पूरा भरोसा है, तो उनको ध्यान रखना है इस रेंज का, 1800 से 1475 की रेंज, इस रेंज का ध्यान रखो, इसमें वो एक्यूमुलेशन के लिए ध्यान रखें और अपने एडवाइजर से कंसल्ट कर सकते हैं इस रेंज में। अब बात करते हैं यहाँ पे फ्रेश इन्वेस्ट वालों की, क्या यहाँ पे फ्रेश इन्वेस्टमेंट बनता है क्या फिलहाल, आइए उसकी भी बात कर लेते हैं। Look at this, we are talking about fresh investment. Investment का क्या मतलब होता है भाई? 2-5 साल। कई लोग तो इन्वेस्टमेंट 2-5 महीने को मानते हैं, वो ट्रेडिंग होती है, इन्वेस्टमेंट नहीं होता। फ्रेश इन्वेस्टमेंट 2-5 साल वालों के लिए क्या यहाँ पे कोई अपॉर्चुनिटी है? मैं सिंपल बताना चाहूंगा, अपॉर्चुनिटी है, अपॉर्चुनिटी खराब नहीं है, yes, but for risky players only. ये रिस्की प्लेयर्स के लिए होगा। रिस्की प्लेयर्स अगर चाहें, जो सेफ प्लेयर्स हैं उनके लिए यहाँ से अच्छे ऑप्शंस मिल सकते हैं, वो बहुत अच्छे ऑप्शंस मैं अपने सेकंड चैनल पे भी शेयर करता हूँ, लेकिन फिलहाल रिस्की प्लेयर्स के लिए काम का है और उनको यहाँ पर एक्यूमुलेशन मोड में देख सकते हैं। किस मोड में देख सकते हैं? एक्यूमुलेशन मोड में वो स्टॉक को देख सकते हैं, उनके लिए काम का होगा। अगर मैं रिस्की प्लेयर होता, मुझे फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना होता तो मैं एक्यूमुलेट करना स्टार्ट कर सकता था, तो मैं यहाँ पे क्या करता, स्टार्ट एक्यूमुलेशन या स्टार्ट एक्यूमुलेटिंग धीरे धीरे कर सकते थे, एक बार में पूरा नहीं करता। अगर मुझे लेना है तो मैं क्या करूंगा, क्या मैं वन टाइम बाय करूंगा इस स्टॉक को? My answer is no. One time को क्लियर ना, no no no, clear big no, ये मेरा रहेगा। तो ये मेरा कंसेप्ट है जो मैं फॉलो करता हूं कि स्टॉक इतना टूटा है और इस टाइप के फंडामेंटल हो तो मैं उसमें एक्यूमुलेशन कर सकता हूं, स्टार्ट एक्यूमुलेटिंग। कंपनी अच्छी है, कंपनी खराब नहीं है, बट फिलहाल ओवर वैल्यूड है और रिस्की हूं मैं थोड़ा सा कि चलो ओवर वैल्यूड तो है लेकिन इसमें ग्रोथ भी लगती है आगे कि भविष्य में आ सकती है अच्छी, तो मैं थोड़ा थोड़ा एक्यूमुलेट कर सकता हूं, एक बार में पूरा मैं नहीं डालूंगा। ये रहा मेरा पर्सनल आपके सामने स्ट्रेटेजी। अगेन बात करते हैं, क्या कोई स्विंग ट्रेडिंग है क्या फिलहाल? Is there any swing trade? क्योंकि कई लोग इन्वेस्टमेंट नहीं करते ना 2-5 साल, 2-5 महीने के लिए चाहिए, क्या कोई फिलहाल है? तो answer is right now no, कोई सेटअप नहीं है, नो सेटअप अभी फिलहाल नहीं है। फ्यूचर में शायद हो सकती है कि उसमें कुछ सेटअप बने, फिलहाल कोई सेटअप नहीं है। स्लाइटली बुलिश स्टॉक हो सकता है, इस रेंज के ऊपर आता है 2050 के ऊपर, फिर 2200 तक जाएगा, यानी यहां से यहां तक का एक स्विंग बन सकता है, बट वो भी रिस्की होगा थोड़ा सा, तो वेट करना चाहिए। इससे अच्छे स्विंग के ऑप्शंस है। Second channel the bull run stocks पे मैं स्टॉक ऑफ द वीक देता रहता हूं, वहां पे आप देख सकते हो, बेटर होगा उसको अपने एडवाइजर के साथ कंसल्ट करो बजाय कि इसके। स्विंग में फिलहाल नो है, let it adjust, let it ऑब्जर्व द नेगेटिविटी, इसे पीने दो उस नेगेटिविटी को और let it make a green weekly candle. उसके बाद सोचना, उसके बाद समझना। यहां पर एक बार देखते हैं क्या करता है स्टॉक। अभी भी मेरे लिए ये स्टॉक क्या है, अवॉइड है। आज से तीन महीने छह महीने पहले भी मैंने बोला था अवॉइड है। और याद दिलाना चाहूंगा, आज से करीब एक साल पहले हमने इस स्टॉक को यहां पर लेकर ऊपर में बेचा था। आपको याद होगा, एक साल हो गया उन बातों को जब हमने इन लेवल्स के ऊपर अठारह सौ के ऊपर बाय करने की बात करी और मैंने फिर उसको तेईस सौ के आसपास एक स्विंग खेल के बेचा था, मैंने आपके साथ डिस्क्लोज भी किया था। लेकिन अब फिलहाल मेरा व्यू जो है वो इस पर काफी महीनों से नेगेटिव है और उसका परिणाम आप भी देख रहे हो कि नेगेटिव क्यों है। मेरे लिए आज भी अवॉइड है। अगर एज अ सेफ प्लेयर हूं, अगर मैं एक रिस्की प्लेयर हूं तो मेरे लिए ये स्टॉक यहां पे एक्यूमुलेट के लिए खड़ा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक्यूमुलेट वाले देख सकते हैं, रिस्की प्लेयर है तो। और अगर मेरा ऑलरेडी इन्वेस्टेड है तो मैंने बता दिया, मैं स्विंग ट्रेडर हूं तो मेरे लिए अवॉइड है। टोटली बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है। सो आई होप आपको समझ आया होगा। आपका किसी स्टॉक के रिगार्डिंग कोई कमेंट है, कमेंट बॉक्स में बताइए। आपको किस स्टॉक पे वीडियो चाहिए, जल्दी से जल्दी उस पर वीडियो लाने की कोशिश मेरी तरफ से रहेगी। और ऐसी एनालिसिस सीखने के लिए वेव एनालिसिस में आइए, डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल मिलेगी। ज़्यादा जानकारी के लिए इस नंबर पे आप मंडे टू फ्राइडे या तो मिस कॉल दे सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, या फिर आप व्हाट्सअप करिए और व्हाट्सअप करके अपना कॉल शेड्यूल करा सकते हैं। Like send wave analysis detail, team आपको डिटेल भेज देगी। कोई भी जानकारी के लिए इस नंबर पे आप व्हाट्सअप करिए। और do not expect replies on Saturday Sunday, team की बहुत बार छुट्टी रहती है, अगर वो वर्किंग करते हैं तो आपको रिप्लाई कर देंगे। सैटरडे संडे रिप्लाई की उम्मीद ना करें तो बेटर होगा। हालांकि आप अपने मैसेज छोड़ सकते हैं, मंडे मॉर्निंग या मंडे आफ्टरनून या इवनिंग तक आपको रिप्लाई भी मिल जाएंगे और टीम कॉल भी आपको कर लेगी। अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। चैनल की डायमंड मेंबरशिप या एसटीपी स्कैनर अगर आप लेना चाहें तो जरूर ले सकते हैं। उसके बेनिफिट आप Join Button पे क्लिक करके देख सकते हैं। एंड्रॉइड मोबाइल है तो आपको Join Button directly application YouTube पे दिख जाता है। एंड्रॉइड मोबाइल नहीं है, आपके पास एप्पल का मोबाइल है तो आपको अपने ब्राउजर में जाना होगा, लाइक सफारी में, और वहां पर जाकर आपको यूट्यूब में लॉगिन करना है, हमारे चैनल पे आना है, तब आपको वो Join Button दिखेगा। अगले वीडियो तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।